नमस्कार। बीएससी फर्स्ट ईयर के फिजिक्स के सेकंड पेपर में वेव एंड ऑसिलेशंस में हम सेकंड यूनिट प्रारंभ कर चुके हैं। और इस सेकंड यूनिट में हमने वेव मोशन डिस्कस किया था। वेव मोशन डिस्कस करने के बाद करेक्टरिस्टिक ऑफ वेव्स, तरंगों के प्रमुख गुणधर्म के रूप में हमने 11-12 पदों की व्याख्या की थी। मैंने आपको बतलाया था कि ये जो छोटे-छोटे पद हैं, अनेक बार परीक्षा में हमारा जो पार्ट ए है उसमें इस तरीके के प्रश्न भी पूछे जाते रहे हैं। हमने तरंगों के प्रकार के रूप में मैकेनिकल वेव और इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव का जिक्र किया था। इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव अपने पाठ्यक्रम में है और यह हम तृतीय इकाई में विस्तृत रूप से पढ़ने वाले हैं। हमने मैकेनिकल वेव को दो तरह के वेव में क्लासीफाई किया है। एक लॉन्गिट्यूडनल वेव है और एक ट्रांसवर्स वेव है। मैंने इन दोनों तरंगों के जो प्रमुख गुणधर्म हैं उन प्रमुख गुणधर्मों से भी आपको परिचित करवाया था। आज हम स्ट्रेच स्ट्रिंग में ट्रांसवर्स वेव की वेलोसिटी निकाल रहे हैं। किसी तनी हुई डोरी है, उसमें जो तरंग है अनुप्रस्थ, उसका क्या वेग होगा उसकी हम गणना कर रहे हैं। इस गणना के लिए हम मान लेते हैं कि मान लीजिएगा कोई एल लंबाई की होमोजीनियस डोरी है, एक सिरे से उसको क्लैंप किया हुआ है और दूसरे सिरे से जैसे डायग्राम में बता रखा है पुली के द्वारा हमने एक वेट एम जी को इस लगाया हुआ है और इस वेट एम जी के कारण जो स्ट्रिंग है वो टेंस में रहती है। हमने जो स्ट्रिंग की कल्पना की है उसमें हम ये आदर्श स्थिति मान के चल रहे हैं कि यह होमोजीनियस है, परफेक्ट इलास्टिक है और इस स्ट्रिंग का डेंसिटी और जो थिकनेस है इट रिमेन थ्रू आउट यूनिफॉर्म, इसमें कोई भी परिवर्तन नहीं है।
जब डोरी में कोई कंपन होते हैं तो उसके बाद उसकी कोई लंबाई में परिवर्तन नहीं है और हम ये मान के चल रहे हैं कि मान लीजिएगा इसकी एकांक लंबाई का जो द्रव्यमान है वो स्मॉल एम है। हमने इस डोरी को मध्य के थोड़े से भाग में से खींच करके रिलीज किया है, यानी थोड़ा सा विस्थापन दे दिया है। जब हम ऐसा करते हैं तो ये माध्य स्थिति के दोनों ओर कंपन करने लगेगी। इसके परिणाम स्वरूप दोनों सिरों पर अपोजिट डायरेक्शन में टेंशन फोर्स लगेगा। जो टेंशन फोर्स अपोजिट डायरेक्शन में लग रहा है वह इसको पूर्व की स्थिति में अर्थात मीन इक्विलिब्रियम पोजीशन में लाने का प्रयास करेगा। हम ये मान के चल रहे हैं कि जहाँ पर इस डोरी को क्लैंप किया हुआ है वहाँ से x बराबर जीरो से x दूरी पर स्थित डेल्टा x लंबाई के एक अल्पांश पर हमने विचार किया है और चित्र में मैंने ये अल्पांश जो दिखाया है मान लीजिए ए बी से दिखाया है। जब हम खिंची हुई डोरी में अल्पांश के दोनों सिरों पर टेंशन फोर्स देख रहे हैं, अल्पांश हमने ए बी लिया है, तो इस अल्पांश में ए और बी के साथ मान लीजिएगा जो एंगल बन रहा है क्षैतिज के साथ वो थीटा और थीटा प्लस डी थीटा बन रहा है। तो हम इस डायग्राम के अनुसार परिणामी बल की गणना कर सकते हैं। आप देखिएगा, हम जो अल्पांश ए बी लिया है उस अल्पांश पर सबसे पहले एक्स घटक ज्ञात कर रहे हैं। तो एक्स घटक का जो मान है वह है T cos of theta plus delta theta minus T cos of theta होगा। ध्यान रहे, चित्र में ए बी जो अल्पांश है उसका काफ़ी मैग्नीफाइड रूप दिखाया गया है। वस्तुतः स्थिति यह है कि थीटा और थीटा प्लस डेल्टा थीटा दोनों बहुत स्मॉल हैं, जबकि अंतर भी इनमें बहुत कम है। और हम ये जानते हैं कि cos zero is equals to one होता है, है ना। तो इसलिए कॉस थीटा हो या cos of theta plus delta theta हो, चूँकि दोनों कोण के मान बहुत स्मॉल हैं इसलिए हम इन दोनों मानों को एक मान सकते हैं। और एक मानने पर आप देखेंगे कि जो एक्स घटक है बल का, उसका मान शून्य हो जा रहा है, अर्थात F x is equals to zero. अब आप इस डायग्राम से वाई घटक निकाल सकते हैं। F Y is equals to T sine theta plus delta theta minus T sine theta, और हम लिमिट से ये जानते हैं if limit theta approaches zero sine theta is equals to theta. इस रिजल्ट का प्रयोग करके हम एफ वाई का मान निकाल सकते हैं। Sine of theta plus delta theta को हम थीटा प्लस डेल्टा थीटा लिखेंगे, जबकि साइन थीटा को हम थीटा लिखेंगे, और जब हम इस रिजल्ट को यूज करेंगे तो हमें एफ वाई का मान प्राप्त हो जाएगा। एफ वाई का मान टी डेल्टा थीटा आ गया है और इसको मैंने समीकरण एक से दिखाया है। So y component of force is represented by T delta theta is expressed by equation number one. Now जो डिस्प्लेसमेंट पोजीशन है उसमें हम देख रहे हैं कि किस प्रकार से बल की स्थिति है। जो परिणामी बल लग रहा है वह केवल लंबवत दिशा में लग रहा है। पुनः जैसा हमने माना है कि इस डोरी जो स्ट्रिंग ली है इसकी एकांक लंबाई का द्रव्यमान स्मॉल एम है, तो उस केस में इस पर न्यूटन के सेकंड नियम के अनुसार जो बल का मान लगेगा वह M delta x d two y by d t square हो गया। यह न्यूटन के सेकंड नियम से आया है और हमने इसमें वाइब्रेशन पैदा करके जो फोर्स निकाला है परिणामी वो टी डेल्टा थीटा है। परिणाम स्वरूप दोनों बलों के मान समीकरण होने चाहिए। मैंने दोनों बलों के मान समीकरण को बराबर कर दिया है। आप डायग्राम से देख सकते हैं कि tan theta is equals to इसका मान निकाल सकते हैं और इस कारण से हम डेल्टा एक्स जब अप्रोचेज जीरो है तो हम लिख सकते हैं delta y upon delta x को पार्शियल डिफ्रेंशिएशन फॉर्म में d d x of y, और टेन थीटा इस डायग्राम से हम लिख सकते हैं, देखिएगा tan theta is equals to delta y upon delta x, और इस प्रकार से टेन थीटा का मान निकाल लिया है डायग्राम से मदद से। डायग्राम की मदद से ये मान tan theta is equals to delta y upon delta x हो गया है। हम इसका डिफ्रेंशिएशन कर रहे हैं तो ये sec square theta delta d d x of theta is equals to d two y d two y by d x square हो गया है। थीटा चूंकि स्मॉल है इसलिए सेक थीटा का मान वन होगा।
तो इस समीकरण से जो ये निकाला है, हम डेल्टा थीटा का मान लिख सकते हैं और डेल्टा थीटा का मान निकल के आया है d two y by d x square d x. इस मान का अब हम प्रयोग जो हमने बल की समीकरण निकाली थी हम उसमें कर सकते हैं। तो बल की समीकरण जो दोनों बलों की तुलना की थी वह समीकरण थी T delta theta is equals to M delta x d two y by d t square. Delta theta का यह मान रख सकते हैं, मैंने ये मान सब्स्टिट्यूट कर दिया है और फिर जो समीकरण हमें मिली है वह इस प्रकार की मिली है। D two y by d t square is equals to T by M d two y by d x square. हम वन डायमेंशनल और three dimensional wave equation derive कर चुके हैं। One dimensional three dimensional wave equation में हमने निकाला था d two y by d t square is equals to v square d two y by d x square, अर्थात एक्स के रेस्पेक्ट में जो डबल डेरिवेटिव होगा उसका जो मल्टीपल फैक्टर होगा वह बी स्क्वायर का मान देगा। यह उस समीकरण का महत्व है। इस समीकरण से इसकी तुलना करके हम डोरी में जो ट्रांसवर्स वेव जनरेट हो रही हैं उनकी वेलोसिटी का समीकरण निकाल सकते हैं। वह वेलोसिटी का समीकरण अर्थात b square is equals to T by M होगा, अर्थात हम कह सकते हैं b is equals to root of T by small m. T जो टेंशन हो रहा है वो उस वेट के कारण हो रहा है, डोरी में तनाव के कारण हो रहा है, जिसका मान एम जी होगा। और स्मॉल एम डोरी पर इकाई लंबाई का द्रव्यमान है, उसको हम घनत्व के रूप में लिख सकते हैं। तो स्मॉल एम को हम पाई आर स्क्वायर डी के रूप में लिख सकते हैं। सो, अगर इस स्ट्रेच स्ट्रिंग है और उसमें ट्रांसवर्स वेव हम जनरेट कर रहे हैं तो उनकी वेलोसिटी का जो मान है वो square root of T by M से दिया जाता है। अपने पाठ्यक्रम में जैसे ये हमने आर्टिकल लिया है transverse wave in stretch string, उसके बाद एक आर्टिकल हम डिस्कस करेंगे velocity of elastic wave in solid rod, और एक आर्टिकल हम डिस्कस करेंगे प्रेशर वेव। ये तीन आर्टिकल इस प्रकार से वेलोसिटी के समीकरण निकाले गए हैं, तीनों लगभग समान लाइन पर हैं और परीक्षा की दृष्टि से ये तीनों आर्टिकल महत्वपूर्ण हैं। मैं आपसे अपेक्षा करता हूँ, आग्रह करता हूँ कि आप इनका अभ्यास करें और इनको सीखें।